चीनी वाहन निर्माता कंपनी बीवाईडी ने आखिरकार 2023 ग्वांगझाऊ इंटरनेशनल ऑटो शो में BYD Sea Lion 07 electric SUV का खुलासा किया है। सी लायन शून्य सात कंपनी की ओशन सीरीज का हिस्सा है, जिसमें डॉल्फिन हैचबैक और सील इलेक्ट्रिक सेडान भी शामिल है। सी लायन शून्य सात विश्व स्तर पर टेस्ला मॉडल वाई के साथ प्रतिस्पर्धा करेगा और इसके 2024 में किसी समय बिक्री पर जाने की उम्मीद है। डिजाइन डिजाइन के मामले में ये ईवी सील सेडान के समान दिखती है और इसमें कई कट और क्रीज के साथ शार्प लाइन मिलती है। इसमें एलाकार के एक्सटेंशन के साथ एंगुलर हेडलैम्प है, जिनमें एलईडी डीआरएल, वेंट और बड़े एयर इनटेक भी हैं। ईवी के किनारों पर एरोडायनेमिक रूप से डिजाइन किए गए अलॉय व्हील मिलते हैं। डायमेंशन, इसमें फ्लश डोर हैंडल और व्हील आर्च पर फ्लैगशिप क्लैडिंग भी मिलती है। पीछे की तरफ इसमें एक स्लीक रूफ माउंटेड स्पॉइलर और स्लीक कनेक्टिंग एलईडी टेललैंप्स हैं। इसमें दूसरा लिप स्पॉइलर भी मिलता है, जो टेलगेट के किनारे पर स्थित है। इस ईवी की लंबाई 4830 मिमी, चौड़ाई एक नौ सौ पच्चीस मिमी और ऊंचाई 1620 मिमी है। ओवरऑल रियर डिजाइन बिल्कुल अत्तु तीन जैसा ही दिखता है। बैटरी और रेंज, कंपनी ने सी लायन शून्य सात ईवी के किसी भी मैकेनिकल विवरण का खुलासा नहीं किया है। इसे दो बैटरी पैक विकल्पों में पेश किए जाने की उम्मीद है, एक सिंगल इलेक्ट्रिक मोटर वाला छोटा बैटरी पैक और ट्विन मोटर्स और एडब्ल्यूडी के साथ एक बड़ा बैटरी पैक। इसकी कीमतें अट्ठाईस हजार डॉलर मौजूदा विनिमय दरों पर लगभग तेईस दशमलव पाँच लाख रुपए से शुरू होने की उम्मीद है।